नमस्कार, एक्जोटिक वेब मीडिया डिजिटल चैनल में आप सवी का मैं फिर से स्वागत करती हूँ और आज स्टान्डर 12 का जो रिजल्ट आया है उसमें A1 ग्रेट जिन्होंने प्राप्त किया है वो है संसकार भारती सारला की जो विध्यारतीनी है इंग्लिश मीडियम की उनका A1 ग्रेट आया है और इंग्लिश मीडियम में वो फर्स्ट है स्कूल में ऐसी वो है चांदवानी निकीता निकिता आपका स्वागत करती हूँ हमारे स्टूडियो में साथ में उनकी मॉम भी यहां पर उपस्ती थे आपका भी स्वागत है और इंग्लिश मीडियम के जो प्रिंसिपाल है यहां पर ममता जी भी उपस्ती थे ममता जी आपका भी स्वागत करती हूँ और A1 ग्रेड में जीनों ने भी आज प्राप्त किया है A1 ग्रेड स्टांडर्ड 12 के रिजल्ट में सभी को हमारे चैनल की परिवार की और से हम सुभेच्छा देते हैं सबको क्योंकि ये जो रिजल्ट था 12 का उसमें महत्वपुन्द बात ये है कि हमेशा हर 10th स्टांडर हो या 12th की 12th science हो या 12th commerce हो सभी में सूरत सबसे आगे है सबसे important बात ये है तो सूरत के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि हमेशा education में वो आगे रहा है तो निकीता से हम बात करते हैं निकीता आपने ये जो रिजल्ट पराप्त किया है उसके लिए हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगी मतलब मेरे को तो पहले से यासा था कि ऐसा अच्छा रिजल्ट आने वाला है तो मॉर्निंग में 4.30 को इस सब के कॉल आने लगे कि इतने अच्छे पॉसंट रिजल्ट आएं मॉर्निंग में मॉर्निंग में जब कॉल आया तब पता चला तेरे को कि तेरा इतना अच्छा तेरे परसंटेज आये है तो सबसे पहले तुने किस ने बताया अपने घर में सब साथ में उठ गए थे ऐसे फोन आ गया था तो फिर मलब सब को पूरी रात साइद नेंद भी नहीं आई होगी कि कल सुब मॉर्निंग में रिजल्ट आने वाला है और क्या रिजल्ट आएगा वो सब क्या टेंशन चल रही थी तेरे माइन में कुछ अच्छी बात हुई अच्छी बात है इतने मतलब आप जिमेदा स्टूड़न्ट हो मतलब इतना आपको क्या कहते कि जब रिजल्ट हो या कोई भी चीज में अगर आप अच्छा कुछ प्राप्त करना है आपको तो उसके लिए थोड़ी सी उत्यच ना रखनी बहुत ही आवश्यक है और आप में है वह अच्छी बात है आप और क्या करना चाहती है आगे CS करना चाहती हूं मैंने स्टार्ट भी कर दिया है और जी बहुत ही अच्छी बात है ये CS करना चाहती है अच्छी बात है आप उसमें आगे बढ़े ऐसी हमारी शुप काम न रहेगी लेकिन पढ़ने के अलावा आप और कुछ मतलब आपको शौक है कुछ और दानसिंग है फिर पहले टिक टॉक वीडियो से बड़ा भी बैन है तो फिर चाइना के वाज़े से डिलेटेट मतलब ऐसी स्टूड़न मैंने देखी जो एवन ग्रेड प्राप्त किया है उसने फिर भी टिक टॉक वीडियो भी बनाती थी और उसने फिर भी इतना अच्छा रिजल्ट प्राप्त किया है तो बहुत अच्छी बात है मतलब सोशल मीडिया कितना यूज किया मतलब स्टार्टिंग में ज्यादा यूज किया बट एक्जाम जाने वाले थी तब स्लो कर दिया बंद कर दिया तो क्या ऐसा मान सकते है कि जब स्लो किया मतलब सोशल मीडिया य्यूज नहीं किया तो इतना अच्छा रिजल्ट आए ऐसे बुरी भी बात है जो लोग शोशल मीडिया काम के लिए यूज करता है तो बहुत अच्छी बात है लेकिन शोशल मीडिया पे जाके हम कुछ और जगा पहुँच जाते है वो गलत बात है तो यूज करिए लेकिन इतना भी ना यूज करें कि उसके हम आदी हो जाए और खास करके यंग जनरेशन को मुझे इसलिए कहना है कि यंग जनरेशन जब इस मोड पे चले जाते हैं तो उनके कैरियर पे बहुत ही अशर पड़ता है तो बहुत अच्छी बात है कि ऐसी student है जो सब social media यूज करने के बात भी उसने अच्छा result प्राप्त किया है सब बच्चे ऐसे नहीं होते हैं सब में इतनी talent नहीं होती है तो ऐसा नहीं कि इसने यूज किया इसलिए हम भी यूज करके result प्राप्त कर ऐसा मत करना आपका भी भी तो बहुत ही अच्छी बात है और आपक स्कूल के साथ आपका कैसा मतलब रहा आपका अनुभाव मतलब मैं स्कूल 11 से जाइन के है सो टू यर्स की जानी मतलब बहुत अच्छी रही थी स्कूल वालों को बहुत ज्यादा support था मेरे को जितना मेरे पर confidence नहीं था उतना sirs को मेरे ओपर confidence दा कि तेरा ये वनाएगा ल अच्छी बात है आप आप नहीं आये है तो हम पापा को भी याद करेंगे आपके जी कोई बात नहीं पापा के बारे में क्या है कहें कि पापा ने कितना मतलब help किया और उनको कैसा लगा आज तेरे रिजल्ट को लेके उनको तो बात खुशी भी तो गिफ्ट भी मिलती है बहुत जादा आज ओफिस भी नहीं गए रिजल्ट हा तो अरे बापा ने आप आज ओफिस नहीं गए गिफ्ट सारे दे कितना मतलब आज खुशी ही खुशी है राइट बहुत ही अच्छी बात है हमारे जो दर्शक है उसको क्या कहना चाहेगी तो मतलब प्रॉपरली स्टड़ी करो बच सक्सेजन फेलियर मतलब अगर कम परसंटेज आए तो इसका मतलब यह नहीं के रॉंग स्टेप ले लो फोकस रखके स्टड़ी करो जी बहुत ही अच्छी बात है हमने निकिता से बात की जो संसकार भारती साड़ा की अंगरे जी करने वाली हूँ क्योंकि आपकी स्कूल के 9 स्टूड़न्स आये है 100% रिजल्ट आया है तो आपको कैसा लग रहा है और आप किसको बतलब श्रय देना चाहते हैं आपकी साड़ा परिवार में किसका सपोर्ट रहा आपको पूरा क्रेडिट सबसे पहले बच्चों को जाएगा उन्हीं की मेनत थी और उन्हें उनका रिजल्ट मिला है उनको सिर्फ सपोर्ट की जरूरत थी जो हमारे टीचर ने उनको दिया उन्होंने जो रास्ता दिखाया उनको इन बच्टों ने बहुत प्यार से अपनाया और उस रास्ते पर चले और आज इस पॉजिटिव वे में उन्होंने रिजल्ट गेन किया है and the whole team of our school is very happy with their result. So congratulations to each and every student. मैंने जाना है तब तक तो आपकी जो स्कूल के जो ट्रस्ती वगेरे जो है उनका भी काफी सपोर्ट हर शेत्र में रहा है तो उनके बारे में आप क्या कहेंगे? वो हमारे सर थोड़े हटके हैं उनको जादा खुशी होती है जब 100% result आता है दूसरा step वो even पूछते हैं सबसे पहले school का result 100% हमारा first motive then he asked about the result और उसके अलावा उनको इसमें बहुत interest होता है कि बच्चे पढ़ाई के अलावा क्या क्या करते हैं वो ये समझते हैं कि हर एक बच्चे में कोई ना कोई talent है और school में सबसे जादा समय बितारते हैं बच्चे इसलिए हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा student में कौन सा hidden talent है तो उसे बाहर निकालने में वो हमारी मदद करते हैं और try करते हैं कि उनको हो सके उतना हम platform दे और आगे बढ़े वो तो ट्रस्टी का इतना support है इसलिए हम teachers को इतना motivate करते हैं कि वो भी बच्चों को आगे बढ़ने में help करें बहुत ही अच्छी बात है सब का हम कहते हैं कि ताली एक हाथ से नहीं बचती है दो हाथ उसमें चाहिए तभी ताली बचती है तो सब का support है तभी हम कुछ प्राप्त कर सकते हैं तो ऐसे ही जब students की बात आती है तो सबसे पहले school आती है उसके बाद उसका परिवार आता है उसके बाद उसके tuition sirs और teachers आते हैं और उस सबी को मिला के ये result प्राप्त होता है तो बहुत ही अच्छी बात है तो आप सब को भी कुपकुप अभिनंदन और सबसे पहले में school को भी कुप अभिनंदन देना चाहती हूं ऐसे ही result आप हमेशा प्राप्त करते रहे और भी A1 grade के students के साथ मैं वापस आउंगी तब तक के लिए नमस्कार antibiotic है और ORP संतुलित करता है जो immunity बढ़ाने में एवं 70 से भी ज्यादा बिमारियों में सहाई करता है सिर्फ दो बूंद liquid calcium रोज सुबह शाम 250 ml गुन-गुने पानी में डाल के पिने से आश्चर्य जनक परिना मिलता है सिधान्थ Lime Private Limited झाल करता है झाल कर दिर्फ दो जुने कर दो करता है